Hi friends, welcome to our another video. इस वीडियो में मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि PNR में क्या क्या चीज़ें होती हैं, PNR को हम ओपन कैसे करते हैं और PNR की बॉडी को हम किस तरीके से अंडरस्टैंड करते हैं। कोई भी PNR आपको सिस्टम पे ओपन करने के लिए दो तरीके होते हैं। नॉर्मली एक तरीका होता है कि आप RT लिखें और अपना जो पैसेंजर का सरनेम है वो लिखें। Let's take example, passenger का सरनेम है खन्ना, तो हम यहाँ लिखेंगे KHANNA Khanna और एंटर करेंगे। ओके, एंटर करने के बाद आपको PNR screen पे खुल जाएगी। अगर मान लीजिए पैसेंजर आपको PNR number दे रहा है तो आपको RT के बाद स्लैश लगाने की जरूरत नहीं है। Let's take example, passenger ने PNR number दिया आपको YTH789, तो आप YTH789 डाल के एंटर करेंगे तो भी आपको PNR खुल जाएगा। तो ये दो तरीका है। अब यहाँ पे सवाल होता है कि क्या मैं दूसरे ट्रैवल एजेंट के बनाए हुए PNR को ओपन कर सकता हूं? नो। जनरली आप किसी दूसरे ट्रैवल एजेंट के बनाए हुए PNR को ओपन नहीं कर सकते हैं जब तक वो आपको अथॉरिटी ना दे दें। सो चलिए अभी हम एक PNR open करते हैं। पैसेंजर का नाम है LARA Lara और हमने यहाँ पे एंटर किया। अब आप देख सकते हैं कि मैंने PNR जैसे ही ओपन किया, सिस्टम ने मुझे ये सारा डेटा देना शुरू कर दिया। चलिए सबसे पहले हम ऊपर के लाइन को समझते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं RLR। RLR का मतलब होता है record locator return. It means अगर ये RLR tag ऊपर में है तो आपका जो PNR का डेटा है वो सक्सेसफुली Amadeus से एयरलाइन के सिस्टम पे ट्रांसफर हो चुका है। It means आपके लिए ग्रीन सिग्नल है। अगर ये RLR ऊपर नहीं है तो आप इमीडिएटली एयरलाइन को फ़ोन घुमा के पूछिए कि मैंने एक PNR बनाया है, क्या आपके सिस्टम पे PNR open हो रहा है? अगर एयरलाइन के सिस्टम पे PNR open हो रहा है तो वेल एंड गुड, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। बट अगर नहीं शो कर रहा है तो you cancel this PNR and make a fresh PNR। अब हम आते हैं यहाँ पे। This line is basically आपकी एजेंसी की आइडेंटिफिकेशन को बताता है। RP का मतलब होता है रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफिस, SFO VS 2020 ये आपकी ऑफिस ID है, SK ये आपकी साइन इन ID है और ये आपकी ड्यूटी कोड है। ये PNR आपने किस दिन बनाया उसका डेट है, कितने बजे बनाया ये है, और ये Amadeus का PNR number है। जनरली Amadeus का PNR number और एयरलाइन का PNR number match नहीं करता, बट अगर एयरलाइंस भी Amadeus इस्तेमाल कर रही है एज अ रिजर्वेशन टूल तो Amadeus का PNR और एयरलाइन का PNR दोनों आपस में मैच करेगा। अब नॉर्मली जब आप PNR open करेंगे तो सबसे ऊपर जो होगा वो पैसेंजर के नाम होंगे आपको। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मिस्टर एवेलिनो लारा है, और जैसे ही आपको नाम खत्म होगा तो यहाँ पे आपको आइटनरी के डिटेल्स मिलनी शुरू हो जाती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे दो आइटनरी है, आइटनरी नंबर 2, आइटनरी नंबर 3। इसको हम बोलते हैं सेगमेंट नंबर 1, सेगमेंट नंबर 2। हालांकि यहाँ पे दो लिखा हुआ है लेकिन ये पहली आइटनरी है तो हम समझ सकते हैं कॉमन सेंस लगा के।
AR ये एयरलाइन का कोड वर्ड है, 1290 फ्लाइट का नंबर है। Y class की जर्नी 27 अक्टूबर का डिपार्चर डेट है। 1 का मतलब मंडे है। EZE ये आपको डिपार्चर सिटी का कोड वर्ड है। SCL ये आपको अराइवल सिटी का कोड वर्ड है। और HK1 means confirm है। यहाँ पे HK1 भी आएगा और DK भी आएगा। अगर DK आए और HK आए तो आप समझ जाएं आपकी बुकिंग कंफर्म है, या DL या HL लिखा हुआ है तो आप समझ जाएं कि आपकी बुकिंग अंडर वेट लिस्ट है। अब ये जो 2020 है, this is called departure time and 2135 this is called arrival time. ये हर एक सिटी का अपना लोकल टाइम होता है, तो आप इसको माइनस प्लस करके total flying time international flight में निकालने की भूल ना करें। 1A का मतलब होता है, अमेडियस का शॉर्ट फॉर्म है ये। E का मतलब होता है कि आप इस फ्लाइट में इलेक्ट्रॉनिक टिकट इशू कर सकते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं कि पैसेंजर EZE से SCL जा रहा है, SCL से EZE आ रहा है। मैं आपको फिर से एक बार बताना चाहूंगा कि जब भी आप PNR खोलें, आइटनरी को आप थोड़ा रुक करके टाइम दें, because this is the most important things जहां पे ट्रैवल एजेंट गलतियां करते हैं। कैंसिल करना होता है कुछ और, कैंसिल कर बैठते हैं कुछ और। तो यहां भी थोड़ा टाइम दे के समझ जाइए कि ये कनेक्टिंग फ्लाइट है या नॉन स्टॉप है या वाया फ्लाइट है और पैसेंजर क्या बोल रहा है। तो दो चीज़ें हमने सीखी। पहले चीज़ें सीखी कि सबसे ऊपर नाम आता है और जैसे नाम खत्म होता है तो आइटनरी डिटेल्स आती है और उसके बाद फ़ोन नंबर आता है। अब सवाल यह होता है कि PNR में कितने तरीके के फ़ोन नंबर आते हैं। वेल, PNR में आपको तीन तरीके के फ़ोन नंबर आते हैं। नॉर्मली एक ट्रैवल एजेंट का फ़ोन नंबर आएगा, तो अगर यहाँ लास्ट में ए देखें आप तो आप समझ जाएं कि this is a travel agency phone number. Normally यहाँ पे AP से शुरू होगा, जिस सिटी में वो ट्रैवल एजेंसी लोकेटेड है उस सिटी का कोड वर्ड होगा। वेल let's take example कि वो हैदराबाद में है, तो यहाँ पे आपको हैदराबाद लिखा हुआ आएगा। मैं मैनुअली लिख के दिखा रहा हूँ। उसके बाद फ़ोन नंबर आएगा और ट्रैवल एजेंसी का नाम आएगा। अब अगर यहाँ पे पैसेंजर के APE के बाद अगर मान लीजिए यहाँ पे M लिखा हुआ आता है तो आप समझ जाएं कि ये पैसेंजर का मोबाइल नंबर है। सो let's take example, हमने इसको मोबाइल नंबर हमने डाल दिया, तो this is passenger mobile number. Okay, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये E है, यहाँ पे E means email ID. तो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आजकल हमें जरूर डालना चाहिए। PNR में एक ना एक मोबाइल नंबर या कॉन्टैक्ट नंबर होना जरूरी है। अब यहाँ पे आ रहा है TKTL, तो इस TK का मतलब होता है टिकट और TL का मतलब होता है टाइम लिमिट। It means ये PNR 26 सितंबर तक होल्ड पे है।
या तो पैसेंजर या ट्रैवल एजेंट नहीं चाहता है कि मैं अभी टिकट इशू करूं, इसलिए उसने होल्ड पे ले रखा है। तो होल्ड पे आप PNR को रख सकते हैं। Amadeus की ये खासियत है। ओके, अब मैं उम्मीद करता हूं कि यहां से यहां तक आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगी समझने में। Let's move और हम एक दूसरा PNR retrieve करते हैं। अब आप देख सकते हैं मैंने एक दूसरा PNR retrieve किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दो आदमी है, इसलिए यहाँ पे HK2 HK2 आया है। तो आपके लिए ये लर्निंग है, जितने नाम होंगे उतने ही HK2 आएंगे। अब मैं यहाँ आप लोगों से एक छोटा सा सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या इन्फेंट का भी हम सीट होल्ड करते हैं? यस, कभी करते हैं और कभी नहीं करते। अगर पैसेंजर बोलता है कि मुझे सीट चाहिए इन्फेंट के लिए तो हम बुक करते हैं, अदरवाइज इन्फेंट को आप गोद में लेके जा सकते हैं। और याद रखेंगे इन्फेंट का भी टिकट इशू होता है, फ्री में नहीं जाता इन्फेंट। जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले आपको बोला था कि आपको आइटनरी को बिल्कुल ध्यान से समझना होगा, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सेम डेट में ट्रैवल कर रहा पैसेंजर। नॉर्मली कोई भी पैसेंजर सेम डेट में दो सेक्टर में ट्रैवल नहीं करता है जब तक कि उसकी कनेक्टिंग फ्लाइट ना हो या उसकी मजबूरी ना हो। तो कई बार आपको कनेक्टिंग फ्लाइट सेम डे में होगी या कई बार आपको नेक्स्ट डे में होगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ भी 4 अक्टूबर है, यहाँ भी 4 अक्टूबर है। यहाँ पे अमेरिकन एयरलाइंस फ्लाइट नंबर 57 है और यहाँ पे अमेरिकन एयरलाइंस 1791 है। तो पैसेंजर 10:40 का डिपार्चर और 3 बजे आपको मियामी पहुंच रहा है लंदन से चल के। फिर एयरपोर्ट वो 1 घंटा 45 मिनट वेट करेगा और उसको अगली फ्लाइट मिलेगी मियामी से मॉन्टेगो बे जाने के लिए। 17:26 में वो लैंड करेगा मॉन्टेगो बे के लोकल टाइम के हिसाब से। अब सवाल ये होता है कि ये मॉन्टेगो बे है कहाँ पे? तो ये कैरेबियन आइलैंड में एक छोटा सा जगह है, बहुत खूबसूरत जगह है, वहां पे है ये। अब पैसेंजर 13 तारीख को वापसी आ रहा है मॉन्टेगो बे से मियामी, मियामी से LHR। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे शाम के 7 बजे डिपार्चर है और लंदन वो पहुंच रहा है 8:40 पे, यानी कि डेट चेंज हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे Amadeus +1 दिखाता है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं ये पैसेंजर का मोबाइल नंबर है और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये ट्रैवल एजेंसी का फ़ोन नंबर है। और यहाँ पे कुछ नया चीज़ आया जो मैं आपको बताना चाहूँगा। OSI का मतलब होता है अदर सर्विस इंफॉर्मेशन और यहाँ पे एयरलाइन का कोड वर्ड है अमेरिकन एयरलाइंस। और इसमें आप कुछ ऐसा मैसेज जो आपको फील होता है कि मुझे एयरलाइन को देना चाहिए पैसेंजर के बारे में, हो सकता है कि वो VIP हो, बिजनेस टाइकून हो या फेमस सेलिब्रिटीज हो, तो आपको इंफॉर्मेशन एयरलाइंस को जरूर देना चाहिए। अब यहाँ पे RM आ रहा है। RM का मतलब होता है रिमार्क्स। रिमार्क्स मतलब find prices for Ritz Carlton hotel. तो आपने कस्टमर से क्या कम्युनिकेट किया, कस्टमर ने आपको क्या बोला, इस इंफॉर्मेशन को हम PNR में स्टोर कर सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि आप PNR जब बनाएं तो इस एरिया को ध्यान से देखें और बाकी एरिया भी इंपॉर्टेंट है, but this is the most important area जहां पे आपको अलर्ट रहने की जरूरत है। Let's open another PNR। Okay, so मैंने अब एक नया PNR open किया है।
अब आप देख सकते हैं passenger 1, passenger 2, passenger 3, passenger 4, passenger 5। Well, तो यहाँ पे हमारे दो पैसेंजर हैं जो चाइल्ड है। कैसे पता चला? CHD से, और यहाँ उनका डेट ऑफ बर्थ है। तो Amadeus में अगर आप किसी भी चाइल्ड के नाम की एंट्री करें और उसके नाम के साथ अगर आप डेट ऑफ बर्थ डालते हैं तो ये सिस्टम बाय डिफॉल्ट अपने आप से ये दो लाइन जनरेट करेगा, अपने आप से लाइन बना देगा और आप इसको डिलीट नहीं कर सकते। इस लाइन के आने का मतलब ये है, एयरलाइन ये जानना चाहती है कि क्या कोई ऐसा PNR है जिसमें कोई चाइल्ड ट्रैवल कर रहा है, सो that वो एडवांस में उस चाइल्ड की सर्विस के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर सके। सो that is why इस PNR में आपको यही एक फर्क दिख रहा है। बाकी this is the itinerary details. London से वैंकूवर, वैंकूवर से लंदन, 13 तारीख का डिपार्चर है तो 23 को आपको रिटर्न है। ओके, ये भी PNR आपकी टाइम लिमिट पे होल्ड है। ओके, चलिए एक और PNR हम ओपन करते हैं और अपनी नॉलेज को हम बढ़ाते हैं। ओके, सो ये हमारा दूसरा PNR, next PNR है हमारा मिसेस तमारा रिचर्ड और यहाँ पे मिसेस सेवन स्टैनर करके दो पैसेंजर है हमारे यहाँ पे। आप देख सकते हैं कि लुफ्थांसा एयरलाइंस की फ्लाइट है, फ्रैंकफर्ट से नेरिटा, टोक्यो, जापान। फ्रैंकफर्ट आपको जर्मनी में है। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कुछ अलग किस्म का मैसेज यहाँ पे है, तो इसको हम बोलते हैं मील कोड। तो बहुत सी ऐसी फ्लाइट है जो आपको फ्री में खाना देती है और कुछ एयरलाइंस आपको पेड मील की सर्विस देती है। अब हम समझेंगे कैसे कि ये क्या है, तो इसको हम बोलते हैं SSR यानी स्पेशल सर्विस रिक्वेस्ट। तो आप एयरलाइंस से आप अपने खाने की रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। जनरली एयरलाइंस दो तरीके के खाना आपको सर्व करती है, वेज और नॉन वेज। बट कुछ और तरीके के भी खाना एयरलाइंस आपको सर्व करती है, जैसे SFML sea food meal, MOML Muslim meal यानी हलाल मील, HNML Hindu मील झटका, ओके, DBML diabetic meal, JNML Jain meal. तो कहने का मतलब यह है कि अगर आपका हेल्थ से रिलेटेड कुछ इशू है तो एयरलाइन आपको उबले हुए सब्जी भी दे सकती है अगर आप मांगोगे, ऐसे भी खाना दे सकती है जिसमें नमक नहीं है, वो भी आपको खाना मिल जाता है। बट रिमेंबर ये सब स्पेशल मील में आता है और स्पेशल मील के लिए आप एयरलाइन को कम से कम 3 से 4 दिन पहले जरूर इन्फॉर्म करें कि पैसेंजर को ये खाना चाहिए। अगर लास्ट मोमेंट में अगर आप ये रिक्वेस्ट डालेंगे तो डेफिनेटली 99% केसेस में एयरलाइंस आपके मील रिक्वेस्ट को रिफ्यूज़ कर देगी। तो हमने अभी तक में बहुत सारा PNR देखा और ये सारे के सारे PNR में हमने ये सीखने की कोशिश की कि PNR के बॉडी में क्या क्या चीज़ें होते हैं, PNR को हम कैसे अंडरस्टैंड करें और एक सफल ट्रैवल एक्सपर्ट बन के हम एयर टिकटिंग में अपना करियर कैसे बना सकें। So we India Travel and Tourism Institute, we are the only practical training institute for air ticketing and travel and tourism course. You can come us, you can join us and you can make your career with us. That's all. Thank you.